हेलो नमस्कार, मैं सतपाल पांचाल स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल में और आप देख रहे हैं digital computer institute. और अभी करंट में हमारा Tally prime course चला हुआ है और ये Tally prime course का लेसन नंबर फोर है। लेसन नंबर थ्री में हम आपको अकाउंटेंसी सिखा चुके हैं और आज के इस लेसन में हम आपको टैली में ट्रांजैक्शन करने से संबंधित कुछ जानकारी देंगे, जिसमें हम आपको लेजर को Create करना, Alter करना और डिलीट करना, ग्रुप को Alter करना, Create करना, डिलीट करना सिखाएंगे। अब ये लेजर्स क्या होता है, ग्रुप क्या होता है, अब इनके बारे में जान लेते हैं। अगर आप टैली में बिल्कुल फ्रेश और आपको नहीं पता कि ये लेजर्स ग्रुप होते क्या हैं, देखो टैली के अंदर अलग अलग प्रकार की जो है ट्रांजैक्शन की जाती हैं, परचेज की, सेल की, वाउचर की, जर्नल की, एक्सेट्रा। अब ये जो एंट्री हैं, ये जो वाउचर हैं, इनमें एंट्री करने के लिए हमें इनसे संबंधित कुछ लेजर्स और आइटम्स ग्रुप का नीड पड़ती है। अब ये लेजर्स क्या होते हैं, देखो हर एक पर्टिकुलर एंट्री का एक लेजर होता है। जैसे मैंने सामान खरीदा है, परचेज गुड फॉर कैश, तो यहाँ पर जो है हमारी एंट्री दो जगह जा रही है, परचेज में और कैश में, purchase account debit, cash account credit. तो ये जो है यानी जो परचेज का खाता हमें यानी लेजर बनाना पड़ेगा और कैश का जो है ऑलरेडी बना होता है, वैसे तो कैश का ही बनाना पड़ेगा, लेकिन कैश के अंदर कैश का जो है लेजर बना हुआ होता है। सबसे पहले कोई भी ट्रांजैक्शन करने के लिए आपको एक लेजर या ग्रुप आइटम या आपको स्टॉक संबंधित आइटम मटेरियल की जरूरत पड़ती है। देखो अभी मैं आपको ज़्यादा कंफ्यूज नहीं करूंगा, क्योंकि अभी अगर आप फ्रेशर हो तो उसी हिसाब से मैं आपको समझाऊंगा। अगर कोई अकाउंटेंट इसको देख रहा है वो समझ जा रहा होगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ। जब भी हम टैली के अंदर कोई एंट्री करते हैं तो हम अपने कंपनी के हिसाब से इनको चूज करते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है ग्रुप स्टॉक आइटम। अगर हमारी कंपनी जो है ट्रेडिंग कंपनी है, ऐसा नहीं है कि उसमें परचेज का लेजर नहीं बनेगा, बनेगा, लेकिन उसमें सबसे पहले जो हमारे ग्रुप बनेंगे, स्टॉक बनेंगी, आइटम बनेंगे, यूनिट बनेगा, गोडाउन बनेगा, जीएसटी सेट होगा। अब जीएसटी की चलो बाद में बात करते हैं, फिलहाल हम लेजर पे ही आते हैं। तो अगर आपकी केवल सर्विस कंपनी है, ओनली सर्विस प्रोवाइड करती है, ट्रेडिंग कंपनी नहीं है आपकी, यानी सामान बेचती खरीदती नहीं है, तो उस कंडीशन में आपको अकाउंटिंग मतलब अकाउंटिंग ओनली जो है वो चूज करना पड़ेगा। अकाउंटिंग ओनली हो या कोई भी ट्रेडिंग हो तो लेजर्स तो दोनों में ही बनाने पड़ते हैं। अब ये लेजर क्या होता है, अभी फॉर एग्जांपल मैंने कहा कि मैंने सामान खरीदा है नगद में, तो परचेज का लेजर बनेगा और कैश का बनेगा। ऐसे ही मैंने नगद फर्नीचर खरीदा तो यहाँ पर फर्नीचर का बनेगा। ऐसे ही मैंने रवि को पैसे दे दिए तो यहाँ पर रवि का अकाउंट बनेगा। ऐसे ही मैंने सैलरी दी, वेजेज, रेंट, इन सब के हमें लेजर बनाने पड़ेंगे। देखो अभी तो सिर्फ इस वाली एंट्री के अंदर, इस वाले लेसन में हम आपको ग्रुप लेजर Create करना, डिलीट करना, Alter करना बताएंगे। नेक्स्ट वाली जो लेसन होगा उसमें एक पर्टिकुलरली मैं आपको दिखा दूंगा ट्रांजैक्शन क्या होती है, उस ट्रांजैक्शन के हिसाब से हम आपको एंट्री करना सिखाएंगे, जिससे आप समझ भी पाओ कि एक्चुअली में लेजर क्यों Create किया जाता है, इसका बेनिफिट्स क्या है। लेजर Create करने के लिए आपको सबसे पहले लेजर्स में आना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर सबसे पहला जो ऑप्शन है Create के अंदर ग्रुप है। ग्रुप समझने से पहले आपको लेजर का आना चाहिए, ये ग्रुप होता क्या है। देखो जो जब भी हम कोई लेजर्स Create करते हैं, लेजर Create करते ही वो अंडर पूछता है, यानी जैसे परचेज, परचेज के अंडर जाता है, मशीनरी जो है क्या है, एसेट्स है, वो एसेट्स के अंदर जाएगी। रवि है, रवि जो है सेंट्री डेबिटर या क्रेडिटर हो सकता है, ये डिपेंड करता है कि उसने सामान उससे उसको सामान बेचा गया या खरीदा गया उससे। तो सबसे पहले हम जैसे कैपिटल का मान लेते हैं कि हम कैपिटल का लेजर बना रहे हैं, तो लेजर बनाने के लिए आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पर लेजर पे आके एंटर करना है, ठीक है। जैसे आप एंटर करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर देखो दो मेन चीज़ आपको जो समझनी है। सबसे पहले यहाँ पर नाम आएगा, जैसे मैंने लिख दिया कैपिटल, ठीक है, अकाउंट लिखना चाहते हो लिख सकते हो। और यहाँ पर अंडर देखो लिखा हुआ है यहाँ पर फिक्स एसेट्स, ये देखो वैसे लिखा हुआ, अगर आपको इसको चेंज करना होगा। कैपिटल जो है हमारी आएगी कैपिटल के अंदर, एक मिनट में जूम आउट करके दिखा दूँ, ये जितने भी हमारे ग्रुप्स होते हैं वो यहाँ पर हमें शो होने लग जाएंगे, ऐसे Account Under Group जो हमें यहाँ पर शो होने लग जाएंगे। टैली के अंदर पहले से ही बाय डिफ़ॉल्ट वो अंडर ग्रुप दिए गए होते हैं जो एक मेनली कंपनी में यूज किए जाते हैं। अगर फिर भी आपके पास कोई ग्रुप नहीं है तो वो भी Create करना सिखाएंगे। पहले हम लेजर Create करना सीख लेते हैं। तो हमारा जो कैपिटल है वो अंडर जाएगा कैपिटल के, किसके अंडर जाएगा, कैपिटल के। तो हम यहाँ से कैपिटल सेलेक्ट कर लेंगे और एंटर। यहाँ पर आपने अपनी कंपनी की डिटेल है वही है, यहाँ पर अगर आपको जीएसटी डिटेल डालनी है डाल सकते हो, लेकिन जीएसटी का टॉपिक मैं अलग से कराने वाला हूँ, फिलहाल इसको यहाँ पर एंटर कर देते हैं। अब जैसे एक परचेज का लेजर बना के दिखा देता हूँ, परचेज, ठीक है, अंडर किसके जाएगा, तो अंडर ये जाएगा परचेज के। कीबोर्ड से पी यू दबाना है, परचेज आ जाएगा। यहाँ पर देखो ध्यान से, जहाँ मेरा माउस है तो यहाँ पर एंटर परचेज, ठीक है, यहाँ पर अभी नोट एप्लीकेबल रखो, ठीक है। यहाँ पर अब जीएसटी देखो मैंने कहा यहाँ पर नहीं सेट करना है, फिलहाल आगे सिखाएंगे, लेकिन हाँ ये चीज़ आपको जरूर ध्यान रखनी है कि आपकी जो कंपनी है, जो आप परचेज बना भी रहे हो, ये गुड्स खरीदने के लिए बना रहे हो सर्विस, ठीक है। अगर आपकी कंपनी ट्रेडिंग नहीं है तो आप सर्विस चूज करोगे, ट्रेडिंग कंपनी है तो आप यहाँ पर गुड्स चूज करोगे। उसके बाद यहाँ पर एंटर एंटर। उसके बाद जैसे सेल की है तो सेल की भी ऐसी ही बनेगी, परचेज की बन चुकी है, जैसे फर्नीचर की बना देते हैं फर्नीचर, फर्नीचर, फर्नीचर। अब देखो जो फर्नीचर है वैसे तो फिक्स एसेट के अंदर आएगा, लेकिन मैं जानबूझ के इसको गलत कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर फिक्स एसेट के अंदर आएगा, लेकिन मैं इसको करंट एसेट्स के अंदर ले लेता हूँ। मैं इसको ठीक करके दिखाऊंगा ना, अगर कोई चीज़ गलत बन जाती है हम उसको ठीक कैसे करेंगे। यहाँ पर मैं आपको करंट एसेट्स मैंने इसको चूज कर दिया। यहाँ पर आगे डिटेल की डालना चाहते हो डाल सकते हो, एड्रेस वगैरह वही होता है जो आपकी कंपनी का होता है। उसके बाद एंटर एंटर, बस हाँ डेबिटर क्रेडिटर का जो अगर आप एड्रेस डालोगे उसके बाद यहाँ पर एड्रेस आपको चेंज करना पड़ सकता है। फॉर एग्जांपल मैंने ऐसी देखो कोई एंट्री आ गई आपके पास, purchase good from Ravi, Ravi से सामान खरीदा है, तो यहाँ पर दो चीज़ों का अकाउंट बनेगा, परचेज का और रवि का। अब जिस चीज़ का हम अकाउंट बना चुके होते हैं, जिस चीज़ का लेजर हम बना चुके होते हैं, उसका लेजर दोबारा नहीं बनेगा। तो आपको एक लेजर दोबारा नहीं बनाना है। अब परचेज का बन चुका है तो हम किसका बनाएंगे, रवि का बनाएंगे। अब रवि जो है, ठीक है, अब रवि अंडर किसके आएगा, रवि देखो अब आपको ये देखना पड़ेगा रवि से क्या किया आपने, पहली एंट्री देखनी पड़ेगी। रवि से सामान खरीदा है तो रवि जो है जिससे हम सामान खरीदते हैं वो सन्ड्री क्रेडिटर के अंदर जाता है। तो यहाँ पर आपको इसको कट करना है सबको और यहाँ पर एस यू दबा देना, ठीक है। यहाँ पर जहाँ पर मेरा माउस है एक बार मैं जूम करके भी दिखा देता हूँ, यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर आपको सन्ड्री क्रेडिटर या डेबिटर, देखो क्रेडिटर क्या होगा, यदि आप सामान खरीद रहे हो किसी से उधार में तो सन्ड्री क्रेडिटर में आएगा, यदि आप किसी को सामान बेच रहे हो तो डेबिटर के अंदर आएगा। यहाँ पर सन्ड्री क्रेडिटर हम चूज कर लेते हैं, ठीक है जी। उसके बाद एंटर, यहाँ पर एंटर, हाँ यहाँ पर इसकी डिटेल आपको डालनी पड़ेगी। ये जो स्टेट जो भी पूछ रहा है अब यहाँ पर, ये पूछ रहा है रवि की डिटेल, ठीक है। तो यहाँ पर आप रवि की डिटेल डाल सकते हो। जीएसटी यहाँ पर फिलहाल अनेबल नहीं करना हमने, और यहाँ पर एंटर। तो ऐसे आपको वन बाय वन जो है लेजर बनाने हैं। ट्रांजैक्शन को आपको देखना है, ट्रांजैक्शन के बाद आपको लेजर बनाने। लेकिन वो तो बात चलो ठीक है कि जी मैं लेजर ट्रांजैक्शन को देख के बना सकता हूँ, लेकिन मुझे कैसे पता लगेगा कि जो रवि है वो डेबिटर के अंदर जाएगा। देखो ये तो आपको ढूंढना पड़ेगा, सॉरी, जैसे आ, बिल्डिंग है वो किसके अंदर जाएगी, ड्राइंग है वो किसके अंदर जाएगी, रेंट, वेजेज, सैलरी, बहुत सारी ट्रांजैक्शन होती हैं। वैसे तो आपको इन चीज़ों को रीड करना होगा, याद करना होगा अच्छे से। अगर मान लो फिलहाल आप बिगनर हो, आपको नहीं पता कि कौन सा किसके अंदर जाता है, बहुत सारी कॉमन चीज़ें होती हैं। देखो जो हमारे एक्सपेंसेस होते हैं, ठीक है, एक्सपेंस मैं आपको बेसिक टर्म में सिखा चुका हूँ। एक्सपेंसेस क्या होते हैं, हमारे जितने भी एक्सपेंसेस है वेजेज को छोड़कर सारे जो हमारे डायरेक्ट सॉरी इनडायरेक्ट एक्सपेंस होंगे। और देखो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में कोई खास फर्क नहीं है, यदि आप यहाँ भी कंफ्यूज हो रहे हो, अगर आपने इनडायरेक्ट और डायरेक्ट कर दिया तो भी चल जाएगा, लेकिन मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, यदि आपकी फैक्ट्री से संबंधित फैक्ट्री जैसे वेजेज है आपकी या ऑफिस में जो भी एक्सपेंस होते हैं वो हमारे इनडायरेक्ट होते हैं, और जो हमारे जैसे फैक्ट्री से संबंधित या मेहनत मजदूरी से संबंधित एक्सपेंसेस होते हैं वहाँ पर हम उनको डायरेक्ट एक्सपेंस मानते हैं। चलो ये मैं किसी और टॉपिक में बताऊंगा डायरेक्ट और इनडायरेक्ट क्या होता है। फिलहाल यहाँ पर मैं आपको बता रहा था कि हम कैसे पता करेंगे, सॉरी हम कैसे पता करेंगे कि ये जो है इसके अंडर जाएगा। उसके लिए एक लिस्ट है मेरे पास जो कि मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। यहाँ पर या आप नेट पे भी सर्च कर सकते हो, ज़रूरी नहीं आपको ये मेरी लिस्ट ही चाहिए, आपको कोई अदर लिस्ट भी आप ढूंढ सकते हो नेट पे। सिंपल लिखना है गूगल के अंदर account under list of Tally, आपको कुछ इस प्रकार की आपको लिस्ट मिल जाएगी। यहाँ पर आपको हर एक जो है लेजर किसके अंदर जाएगा वो यहाँ पर दिखाया गया है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर कैपिटल को, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कैपिटल, तो कैपिटल जो है कैपिटल के अंदर जाएगा। ऐसे ही यहाँ पर cash, cash, cash in hand, जो कैश जो है पहले से ही बना होता है भाई, मैं आपको बताना भूल गया। अब डेबिटर जो है क्रेडिटर, देखो सन्ड्री डेबिटर क्रेडिटर के अंदर आते हैं। जैसे ड्राइंग, ड्राइंग क्या होता है जो पर्सनल यूज़ के लिए हम यूज़ करते हैं ड्राइंग, ड्राइंग किसके अंदर जाएगा, कैपिटल के अंदर। तो ऐसे आपको यहाँ पर पता होने चाहिए, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं यहाँ पर आप देख लेना, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा कि कौन सा किसके अंडर जाएगा तो यहाँ पर आप उसका अंडर ग्रुप फाइंड कर सकते हो। वैसे तो टैली के अंदर जितने भी अंडर ग्रुप दिए गए होते हैं, जो सॉरी जितने भी एक कंपनी में यूज़ होते हैं वो सभी अवेलेबल होते हैं, लेकिन फिर भी एक चांस हो सकता है कि जो आप अंडर ग्रुप चाहते हो, जो आपकी लिस्ट में है वो नहीं है, टैली प्राइम के अंदर नहीं है, तो वो कैसे बनेगा। देखो अभी मैंने आपको लेजर Create करना सिखाया था, अभी मैं आपको ग्रुप Create करना सिखाऊंगा। तो यदि आपको ग्रुप Create करना है तो यहाँ पर आके आप ग्रुप में एंटर मारेंगे। लेकिन इससे पहले मैं ये बता दूं, अगर मुझे ये देखना हो कि मेरे पास कितने ग्रुप अवेलेबल हैं, कौन-कौन से ग्रुप हैं मेरे पास, कौन-कौन से लेजर मेरे पास बने हुए हैं। देखो टैली ईआरपी की बात करूं तो वहां पर एक डिस्प्ले का ऑप्शन आ जाता था, यहाँ पर डिस्प्ले का ऑप्शन नहीं है, यहाँ पर डायरेक्ट Alter का है, ठीक है। तो Alter यहाँ पर आपने एंटर करना है और एंटर करने के बाद आपको देखना क्या है, लेजर्स या ग्रुप या करेंसी, क्या देखना आपको यहाँ पर, हमें यहाँ पर जो है ग्रुप देखना है। तो यहाँ पर ग्रुप पे मैंने क्लिक किया तो जितने भी ग्रुप मेरी कंपनी के अंदर मेरे टैली, वैसे मेरी में नहीं सभी में ये होते हैं, ये जो बाय डिफ़ॉल्ट जो है टैली प्राइम के अंदर पाए जाते हैं। यदि इनमें कोई ऐसा ग्रुप है, सॉरी यहाँ पर आपने देख लिया, लेकिन वो ग्रुप आपका नहीं है जो आपको नीड है, तो वो आप Create कर सकते हो। Create करने के लिए भी अभी बताते हैं। अगर आपको लेजर देखने हैं कि लेजर मेरे कौन-कौन से हैं तो यहाँ पर आपको लेजर दिखाई दे देंगे। अभी मैंने एक लेजर गलत बना लिया था, अगर वो मुझे ठीक करना पड़ जाए, लेजर को ठीक कैसे करेंगे, मैं एक बार पीछे से शुरू से बता देता हूँ। यदि आपसे कोई लेजर या ग्रुप गलत बन गया है, उसको आपको डिलीट करना है, उसको आपको ठीक करना है, देखो Create तो हम यहाँ पर जाके कर सकते हैं Create में। अगर Alter किस लिए यूज होता है, यदि आपको डिलीट करना है, Create करना है तो आप, सॉरी एडिट करना है तो आप Alter का यूज़ करोगे। Alter में आके यहाँ पर आप एंटर करोगे, जो भी लेजर जो भी ग्रुप आपसे गलत बन चुका है उस पर आके आपने बस एंटर करना है। जैसे मुझसे फर्नीचर जो है वो गलत बन चुका था, तो यहाँ पर फर्नीचर पर मैंने एंटर किया। फर्नीचर जो है यहाँ पर करंट एसेट्स के अंदर था, जो कि मुझे फिक्स एसेट के अंदर करना है, तो यहाँ पर एफ आई दबाऊंगा मैं, फिक्स एसेट आ गया, यहाँ पर आप देख भी सकते हो। उसके बाद एंटर एंटर, यहाँ पर जो फर्नीचर है गुड्स में आएगा हमारा, ठीक है। यहाँ पर enter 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 enter, ठीक है जी। तो इस प्रकार आप ठीक कर सकते हो। लेकिन मुझे डिलीट करना है, फॉर एग्जांपल मुझे रवि का खाता जो है, रवि का अकाउंट जो है डिलीट करना है, तो यहाँ पर Alter में आके आपने कीबोर्ड से एल्ट प्लस डी प्रेस करना है। क्या प्रेस करना है, एल्ट प्लस डी, एल्ट के साथ डी प्रेस करोगे, उसके बाद ये पूछेगा कि डिलीट कर दें, वो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो अभी हमने सीखा कि किस प्रकार हम लेजर को, ग्रुप को Alter डिलीट कर सकते हैं। अभी ग्रुप रह गया था हमारा कि ग्रुप कैसे Create होता है, तो यहाँ पर हम Create में आएंगे और सबसे पहला जो ऑप्शन दिया गया है वो ग्रुप का दिया गया है। इसलिए मैं कह रहा था कि ग्रुप से पहले आपको लेजर आना चाहिए, क्योंकि Ledger Under Group आता है, मतलब लेजर जो है किसी ग्रुप के अंडर आता है। तो यहाँ पर मान लेते हैं कोई आपके पास ग्रुप नहीं है, वैसे तो सभी अवेलेबल हैं। फॉर एग्जांपल के लिए मेरे पास एक्स वाई जेड कुछ हो सकता है, वो ग्रुप नहीं है। फॉर एग्जांपल यदि मैं आपको बात करूं स्टॉक, ठीक है, स्टॉक आपका नहीं है इसके अंदर, वैसे तो स्टॉक परचेज के अंदर आता है, फॉर एग्जांपल के लिए मान रहा हूं मैं तो, वैसे स्टॉक इन हैंड यहाँ पर है, ठीक है, स्टॉक इन हैंड है। चलो एक्स वाई जेड मान लेते हैं, जैसे टेंजिबल इंटेंजिबल एसेट्स होगी आपकी, कोई भी होगी। तो यहाँ पर ये जो आपने लेजर ग्रुप बनाया है वो अंडर किसके आएगा, जैसे कैपिटल जो है प्राइमरी के अंडर आती है, ठीक है, जो हमारी फिक्स एसेट्स होती हैं वो एसेट्स के अंदर आएंगी, ठीक है, कैश हमारा कैश इन हैंड के अंदर आएगा, ठीक है, ग्रुप का भी एक अंडर ग्रुप होता है भाई। और मान लेते हैं कि यहाँ पर मैंने टेंजिबल एसेट्स बनाई है तो वो करंट एसेट्स के अंदर आ रही है या फिक्स एसेट्स के अंदर आई है, फिलहाल हम करंट एसेट्स ले लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर हम एंटर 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 एंटर, ठीक है। यहाँ पर कोई भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है मैंने यहाँ पर एक्स वाई जेड लिया, आपका कोई एक एग्जांपल हो सकता है जो आपकी लिस्ट में हो, वहाँ पर जो लिस्ट मैंने दिखा दिखाई आपको उसके अंदर हो, तो यहाँ पर आपने एंटर कर देना है, तो हमारा वो जो है ग्रुप बन चुका होगा। देखने के लिए हम Alter में आएंगे, यहाँ पर ग्रुप में, और यहाँ पर देखो एक्स वाई जेड यहाँ पर।
दिखाई दे रहा है। तो ये हमारा इस प्रकार जो है ग्रुप बन गया। अब मुझे ये गलती से बन गया, मुझे डिलीट करना है। यहाँ पर आएंगे हम और यहाँ पर Alter, मतलब इस टाइम हम Alter के अंदर है। Alter में आके हमने एंटर किया और यहाँ पर अल्ट प्लस डी प्रेस करेंगे और इसको एंटर कर देंगे और ये डिलीट भी हो गया। Create में हम Create कर सकते हैं, वहाँ पर हम डिलीट नहीं कर सकते, ना ही एडिट कर पाएंगे। Alter में जाके हम एडिट भी कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। तो ये तो मैंने अभी बताया आपको कि आप किस प्रकार लेजर और ग्रुप बना सकते हो। लेकिन आपने देखा कि Create के अंदर तो मैनी ऑप्शन है, जैसे करेंसी है। देखो करेंसी भी मैं बता देता हूँ, पहली बात तो हमें इंडिया में काम करना है, करेंसी Create करने की जरूरत नहीं। अगर आपके पास डॉलर है, कोई और सिंबल है, ठीक है, अभी मैंने डॉलर वैसे Create कर रखा है, पता नहीं Create करेगा कि नहीं। देखो this name is already exist, ठीक है, मुझे पता था क्योंकि मैं Create कर चुका हूँ ऑलरेडी। मैं दो डॉलर ले लेता हूँ पहचानने के लिए, ठीक है, सॉरी, फिलहाल मान लेते हैं ये एक हमारा सिंबल है करेंसी का, ठीक है, डॉलर का लगा लो किसी का भी, ठीक है। और उसका नेम क्या है, मान लेते हैं एक्स वाई जेड, कुछ भी हो सकता है, एक्स वाई जेड। जैसे डॉलर है तो डॉलर आएगा, यूरो है तो यूरो आएगा, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। अब डेसिमल कितने पॉइंट के बाद दिखाना वो आएगा यहाँ पर, और एंटर एंटर कर, करना है यहाँ पर, कुछ भी नहीं करना आपको, एक्सेप्ट, ठीक है। करेंसी नेम हैज़ नो, ये जो है हमने करेंसी सेम लिया है, ये किसी करेंसी का सिंबल नहीं है, उसको पता है, हम उसको बेवकूफ़ नहीं बना सकते, इसलिए यहाँ पर कोई ढंग का करेंसी सिंबल डालना, उसके बाद ये बनाएगा। मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको यहाँ पर रेट लिस्ट में, जैसे आप करेंसी Create कर दोगे, ये जो रेट ऑफ एक्सचेंज है ये तभी आएगा, वरना आएगा नहीं। मैं आपको बता दूं, ये जो रेट ऑफ एक्सचेंज है ये आपका नहीं शो होगा, जब आप करेंसी Create कर लोगे तो आएगा। यहाँ पर आप आके एंटर जब मारोगे, चेक करोगे, तो यहाँ पर देखो मैंने डॉलर Create किया था यहाँ पर। अब उसका रेट जो है, स्टैंडर्ड रेट क्या है, ठीक है, सेलिंग रेट क्या है, बाइंग रेट क्या है, अगर आपका कुछ ऐसा दिखाना चाहते हो, क्योंकि एक्सचेंज रेट होता है हर एक करेंसी का, तो आप यहाँ पर वो सेट कर सकते हो। उसके बाद जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि यदि आपकी कंपनी ट्रेडिंग में काम करती है तो आपको इन्वेंट्री स्टॉक Create करने होंगे। यदि आपकी कंपनी ओनली सर्विसेज में काम करती है तो आपको अकाउंट ओनली ही चीज कर, चूज करना होगा ऑप्शन। और यदि आपकी कंपनी ट्रेडिंग भी है, अकाउंट ओनली भी यूज़ करती है, टैक्सेशन भी होती है, फिर आपको सारे यूज़ करने होंगे, जो कि हम आपको आने वाले सभी लेक्चर में एक्सप्लेन करने वाले हैं इन सभी टॉपिक्स को। तो यहाँ पर फिलहाल मैंने एक सिंपल लेजर Create करना सिखाया था आपको, डिलीट करना सिखाया, Alter करना सिखाया, मतलब एडिट करना सिखाया है, शो करना सिखाया, अगर कोई लेजर बना हुआ है उसको देखेंगे कैसे। नेक्स्ट वाली वीडियो में मैं एक पर्टिकुलरली आपको ट्रांजैक्शन दिखाऊंगा जिसके अकॉर्डिंग आप लेजर्स को देख के एंट्री करना सीख सकते हो। ये बिल्कुल लर्नर के लिए टॉपिक है, अगर कोई एक्सपर्ट देख रहा होगा उसके लिए नहीं है, ये बिगिनर के लिए। एक्सपर्ट वाली वीडियो अभी आने वाली है। तो आज मैंने आपको कोशिश करी समझाने की कि ग्रुप्स क्या होता है, लेजर क्या होता है, करेंसी रेट क्या होता है, एक्स वाई जेड समथिंग। यदि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो, आज का लेसन आपको समझ में आया हो, तो वीडियो को लाइक करें, हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।